Hello everyone, welcome to AgriTime, learn agriculture with me. Friends, आज के इस सेशन में हम डिस्कशन करेंगे कि हॉर्टिकल्चर यानी कि उद्यान विज्ञान या उद्यान शास्त्र क्या होता है, इसका परिचय जानेंगे, डेफिनेशन जानेंगे, इसके विभिन्न जो ब्रांचेस है उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, उसके डेफिनेशन के बारे में जानेंगे, इसके जो जनक हैं, जो फादर हैं वो कौन है हमारे इंडिया में, पूरे वर्ल्ड में, इनके बारे में डिस्कस करेंगे। और साथ ही साथ इनके जो विभिन्न जो ब्रांचेस हैं आपके हॉर्टिकल्चर के, उद्यान शास्त्र के, उनके कुछ जो ब्रांचेस हैं उनके फादर ऑफ कौन है, ठीक है ना। तो ये सभी जो टॉपिक है वो इस जो सेशन है इसमें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप वेबसाइट में देख रहे हैं तो अच्छी बात है, अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हो तो यूट्यूब चैनल AgriTime को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सो, यहाँ पे हम डिस्कशन करते हैं सबसे पहले कि हॉर्टिकल्चर जो है वो क्या होता है, ठीक है। तो एक एक टॉपिक को हम लोग यहाँ पे डिस्कशन करेंगे, सो वीडियो को लास्ट तक जरूर अटेंड करना, ओके ना। सो, उद्यान विज्ञान या फिर हॉर्टिकल्चर साइंस कृषि विज्ञान की वह शाखा है जिसमें उद्यानिकी फसलों का अध्ययन किया जाता है। जो हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स होते हैं उनका अध्ययन उद्यान विज्ञान के अंतर्गत किया जाता है, ओके ना। यहाँ पे आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक छोटी सी कहानी, स्टोरी सुनाना चाहूँगा। देखो, जो आपका एग्रीकल्चर है उसी का एक ब्रांच है आपका जो हॉर्टिकल्चर है वो। ये देखिए, मैं एक छोटा सा बस शॉर्ट स्टोरी बताता हूँ। एग्रीकल्चर जो है ना उसका ब्रांच था पहले, अलग नहीं हुआ था, ठीक है ना। तो देखो, जो कृषि के जो मतलब कि जो फार्मर्स थे, ठीक है, जो विभिन्न सीरियल्स, क्रॉप वगैरह वगैरह इन सब की खेती करते थे, तो जो हॉर्टिकल्चर जो क्रॉप्स थे उन पर विशेष ध्यान नहीं दिया जाता था, ठीक है। तो जो आपके हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स की जो खेती करते थे जो किसान लोग, उन्होंने एक गठन बनाया, आयोग बनाया। मैं ये सब चीज़ आपको एक और वीडियो में कम्प्लीटली बताऊंगा, लेकिन अभी शॉर्ट में आपको बता देता हूं। तो उन्होंने एक गठन बनाया और उसके बाद से फिर आपका जो हॉर्टिकल्चर है वो एग्रीकल्चर से अलग हो गया और एग्रीकल्चर का एक ब्रांच बन के हॉर्टिकल्चर रह गया, ठीक है। यहाँ तक सभी को समझ में आ गया। अब हम बात करते हैं उद्यान विज्ञान का जो विकास है, जो डेवलप है, वो आपका उन्नीसवीं शताब्दी में प्रारंभ हुआ था। लिबर्ट हैड बेली जो कि यूएसए के हैं, इन्होंने उद्यान विज्ञान को एक नई शुरुआत दी पूरे वर्ल्ड में और इन्हें हम उद्यान शास्त्र के फादर के नाम से जानते हैं, जनक के नाम से।
भारत में उद्यान विज्ञान के जो जनक हैं वो आपके एम एच मौरीगौड़ा जी हैं। हाँ, अगर ये बात आ जाती है कि आधुनिक उद्यान विज्ञान के जनक कौन है तो डॉक्टर के एल चड्डा जी हैं। ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा अगर क्वेश्चन पूछता है तो उस समय कंफ्यूज बिल्कुल भी ना हो। एम एच मौरीगौड़ा आपके सिर्फ उद्यान विज्ञान के जनक हैं हमारे इंडिया में, ठीक है ना। और अगर आधुनिक उद्यान विज्ञान के जनक के रूप में अगर पूछा जाए आपको तो आपको डॉक्टर के एल चड्डा लगाना है। और अगर मैं ये सब सभी जो क्वेश्चन है ना ये आपके लिए प्रॉपरली लेके आऊँगा, ठीक है, तो आप ये जो क्वेश्चन है इसमें कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होंगे, ठीक है। तो यहाँ तक ठीक था। अब बात करते हैं सिस्टमेटिक पोमोलॉजी के जनक। तो देखो डी कंडोली जी हैं, इनको बोला जाता है। अब पोमोलॉजी क्या होता है इसके बारे में आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये पोमोलॉजी जो होता है वो हॉर्टिकल्चर का ही एक ब्रांच है। इसको पोमोलॉजी को हिंदी में बोला जाता है फल विज्ञान, ठीक है। अब हम विस्तार से जानते हैं कि हॉर्टिकल्चर क्या होता है। सो हॉर्टिकल्चर लैटिन भाषा का शब्द है। देखो जो आपका कल्चर, कल्चर जो शब्द है ना, एक ट्रिक बताता हूँ मैं। अगर किसी में, किसी भी शब्द में अगर लास्ट में कल्चर लगा हुआ है तो आपका वो हंड्रेड परसेंट लैटिन भाषा का है। कौन से भाषा का है? लैटिन भाषा का। सिर्फ लाख कल्चर को छोड़ के, लाख कल्चर जो होता है उसको छोड़ के बाकी जितने भी आपके वर्ड होते हैं वो सभी क्या होते हैं जी, लैटिन भाषा के अंतर्गत आते हैं। अब ये लाख कल्चर क्यों नहीं आता लैटिन के अंतर्गत, क्यों? क्योंकि जो लाख है ये आपका संस्कृत वर्ड हो जाता है, कल्चर तो लैटिन वर्ड है ना, ठीक है ना, लेकिन आपका जो लाख है वो संस्कृत वर्ड से लिया गया है, इसलिए जो लाख कल्चर है वो लैटिन भाषा के अंतर्गत नहीं आता। बाकी जितने भी हैं आपके, जितने भी वर्ड हैं वो अगर उसमें लास्ट में कल्चर लगा हुआ है मतलब कि वो आपका लैटिन भाषा का ही शब्द है। अगर किसी शब्द में अगर लास्ट में आपका लॉजी लगा हुआ है तो वो हंड्रेड परसेंट आपका ग्रीक वर्ड का शब्द होगा। आपका जो हॉर्टिकल्चर है वो आपका लैटिन भाषा का शब्द है। हॉर्टिकल्चर, हॉर्टिकल्चर को दो भागों में या दो शब्दों में, दो वर्डों में विभाजित किया गया है, डिवाइड किया गया है, हॉर्टस और कल्चरा, या फिर इसी को हम कल्टस भी बोलते हैं, बहुत लोग कल्चुरा भी पढ़ते हैं इसको, ठीक है। और वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसे क्या पढ़ते हैं। हम तो इसे कल्चरा पढ़ते हैं या फिर कल्टस, ठीक है ना। तो हॉर्टस का मतलब क्या होता है, आपका गार्डन होता है, और कल्चरा का मतलब होता है आपका कल्टीवेशन करना, और गार्डन का मतलब उद्यानिकी, और कल्टीवेशन का मतलब होता है खेती करना, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब डेफिनेशन जानते हैं। तो डेफिनेशन, उद्यान विज्ञान कृषि विज्ञान की वह शाखा है जिसमें हम फल, फ्रूट, सब्जी, वेजिटेबल, व्यावसायिक फूलों, कॉमर्शियल फ्लावर्स, अलंकृत बागवानी, मसाले वाली फसलों, औषधीय फसलों, सुगंधित फसलों, रोपित फसलों, व्यक्तिगत पेड़, झाड़ियाँ तथा इन सब उद्यानिकी फसलों की तुड़ाई के बाद इनका मैनेजमेंट, प्रबंधन करना, प्रसंस्करण यानी कि प्रोसेसिंग करना व विपणन यानी कि मार्केटिंग करना, इन सभी का जो अध्ययन करते हैं हम, उसको हम बोलते हैं हॉर्टिकल्चर या फिर उद्यान विज्ञान बोलते हैं हम इसको, ठीक है। तो ये आपका जो डेफिनेशन है ये वैज्ञानिक ढंग से यहाँ पे मैंने आपको बतला दिया है, ठीक है। आपको भी इसी तरीके से याद रखना है। मान लीजिए कि कोई पूछ दिया आपको कि क्या होता है अभी हॉर्टिकल्चर, मान लीजिए आप बीएससी हॉर्टिकल्चर करो और वहाँ पे अगर चले जाओ और वहाँ पे आपसे पूछा जाए कि क्या होता है उद्यान शास्त्र, अगर इस डेफिनेशन को आप बताओ तो आपको बहुत ही अच्छा समझेगा, क्योंकि ये वैज्ञानिक ढंग से डेफिनेशन आपका यहाँ पे बना हुआ है। अब बात कर लेते हैं हम उद्यान शास्त्र के ब्रांचेस के बारे में कि हॉर्टिकल्चर के कौन-कौन से ब्रांचेस होते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम यहाँ पे लेते हैं पोमोलॉजी को। पोमोलॉजी मैंने अभी आपको बताया, फल विज्ञान बोला जाता है इसको। पोमोलॉजी शब्द की जो उत्पत्ति है वो आपका पोमम प्लस लॉगस से हुई है, ठीक है। मैंने बताया लॉजी अगर लास्ट में लगा है तो वो आपका ग्रीक वर्ड होगा, लेकिन यहाँ पे एक बात आती है कि जो पोनम है, ठीक है ना, वो आपका लेटिन शब्द का है, लेकिन आपका जो लॉगस है वो आपका ग्रीक वर्ड का है। कौन से वर्ड का? ग्रीक वर्ड का, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि पोमोलॉजी किस शब्द या कोमो पोमोलॉजी कौन सी भाषा का शब्द है, तो यहाँ पे आपको सिर्फ लेटिन या फिर सिर्फ ग्रीक नहीं लगाना है, आपको लेटिन प्लस ग्रीक दोनों ही वहाँ पे ऑप्शन में दिया रहेगा, तो आपको लेटिन प्लस ग्रीक वाला जो ऑप्शन रहेगा उस पर टिक करना है। अब बात करते हैं पोमोलॉजी, दो वर्ड तो पोमम हो गया और आपका लॉगस हो गया। पोमम का मतलब होता है फ्रूट, ठीक है, और आपका लॉगस का मतलब होता है टू स्टडी, ठीक है। और फ्रूट का मतलब सभी को पता है भाई, फल ही होता है, और टू स्टडी का मतलब होता है अध्ययन करना, ठीक है ना। आगे हम देखते हैं, पोमम का अर्थ फल होता है। यह शब्द लैटिन भाषा से लिया गया है, जो मुख्य इसका जो अर्थ होता है वो आपका फल होता है। लॉगस का अर्थ अध्ययन करना होता है, यह ग्रीक भाषा का शब्द है। यह उद्यान विज्ञान की वह शाखा है जिसमें हम फलों की खेती, फ्रूट का कल्टीवेशन का जो स्टडी है वो हम इसमें करते हैं, ठीक है। यहाँ तक सभी को क्लियर। आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं हम ओलेरीकल्चर की, ठीक है। ओलेरीकल्चर क्या होता है? ओलेरीकल्चर का मतलब होता है सब्जी विज्ञान। यह लैटिन भाषा का शब्द है। मैंने बताया अगर लास्ट में कल्चर लगा हुआ है तो वो लैटिन भाषा का ही शब्द होगा, वर्ड होगा। यह भी दो भाषाओं से मिलकर बना हुआ है, कौन कौन सा? तो ओलेरिस और आपका कल्चरा से। ओलेरिस का मतलब होता है हर्बिशियस प्लांट और कल्ट कल्चरा का मतलब होता है कल्टीवेशन।
शाकीय पौधे, ठीक है, की खेती करना, आपका ओलेरीकल्चर का डेफिनेशन भी हो जाएगा। ओलेरी शाकीय पौधे प्लस कल्चरा, इन दोनों से ये मिलकर बना हुआ है, ठीक है। यह उद्यान विज्ञान की वह शाखा है जिसमें सब्जियों की खेती का हम लोग अध्ययन करते हैं, ठीक है। इसके बाद है आपका फ्लोरिकल्चर। फ्लोरिकल्चर यह लैटिन भाषा का शब्द है। जितने भी कल्चर लगे हैं सब लैटिन भाषा के शब्द ही हैं। फ्लोरिकल्चर भी दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है, फ्लोरिस और आपका कल्चरा। फ्लोरिस का मतलब होता है फ्लावर और कल्चरा का मतलब होता है कल्टीवेशन। उद्यान विज्ञान की इस शाखा में हम व्यावसायिक फूलों व अलंकृत बागवानी का क्या करते हैं, स्टडी करते हैं, अध्ययन करते हैं। इसके बाद है एर्बोरिकल्चर। यह भी लैटिन भाषा का शब्द है, यह भी दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है, आपका एर्बोर और कल्चरा। एर्बोर का मतलब होता है वुड प्लांट या फिर जिसे हम काष्ठीय पौधे कहते हैं, और कल्चरा का मतलब सभी को पता है कल्टीवेशन। कल्टीवेशन का मतलब होता है खेती करना। यह उद्यान विज्ञान की वह शाखा है जिसमें हम व्यक्तिगत पेड़, झाड़ियाँ व लताओं का अध्ययन करते हैं। इसके बाद अगला है आपका विटीकल्चर या फिर विनीकल्चर। यह भी लैटिन भाषा का शब्द है, इसका भी दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है, जो आपका विटीकल्चर है या फिर विनीकल्चर। कौन कौन सी जी? तो आपका विनी या फिर विटी और कल्चरा। विनी या फिर विटी का मतलब होता है लता और कल्टीवेशन का मतलब होता है खेती करना। यह उद्यान विज्ञान की वह शाखा है जिसमें अंगूरों की खेती तथा उसकी प्रोसेसिंग का अध्ययन किया जाता है। यहाँ पे जो विटीकल्चर होता है ये आपका किसका जी, अंगूरों की, सिर्फ अंगूरों की खेती का अध्ययन करते हैं। विनीकल्चर आपका अंगूरों से जो शराब निर्मित किया जाता है, शराब जो बनाया जाता है, उसका अध्ययन हम किए करते हैं, ठीक है। उसमें तो दोनों याद रखिएगा, पूछा जाता है ये क्वेश्चन, विटीकल्चर में किसका अध्ययन किया जाता है, विनीकल्चर में किसका अध्ययन किया जाता है, तो वहाँ पे बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है आप सभी को। आगे बढ़ते हैं और हम ओनियोलॉजी के बारे में डिस्कस करते हैं। यह भी एक ग्रीक भाषा का शब्द है, ठीक है। यह दो वर्ड से मिलकर बना है आपका ओनियोस और लॉगस। वाइन या फिर शराब होता है ओनियोस का मतलब, लॉगस का मतलब होता है टू स्टडी। यहाँ पर मैंने बोला कि शराब बनाने का जो अध्ययन है वो आपका विनीकल्चर में किया जाता है करके। अगर आपका ओनियोलॉजी वहाँ पे नहीं दिया रहेगा तब आपको विनीकल्चर लगाना है, ठीक है। और अगर वहाँ पे ओनियोलॉजी दिया रहे तो आपको जाहिर सी बात है हंड्रेड परसेंट आपको क्या लगाना है, ओनियोलॉजी लगाना है, ठीक है। तो आपका जो ओनियोलॉजी है यह ग्रीक भाषा का शब्द है। मैंने बोला कि अगर लॉजी लगा हुआ है तो वो हमेशा ग्रीक भाषा का ही वर्ड होगा, ठीक है। यह उद्यान विज्ञान की वह शाखा है जिसमें हम अंगूरों से शराब बनाने का अध्ययन करते हैं।
अब बात करते हैं हम प्लांटेशन क्रॉप्स की, ठीक है ना, कौन से रोपित फसलों की। तो यह उद्यान विज्ञान की वह शाखा है जिसमें फसलों का अध्ययन किया जाता है जो विस्तृत क्षेत्र में एक साथ लगाई जाती है तथा तुड़ाई के बाद, प्रोसेसिंग के बाद उपयोग में हम इसे लेते हैं, ठीक है। जैसे कि यह हो गया यहाँ पे सुपारी। सुपारी उत्पादन में भारत का प्रथम स्थान है पूरे वर्ल्ड में। नारियल हो गया, नारियल को कल्प वृक्ष, सभी इच्छाएं पूरी करने वाला वृक्ष भी कहा जाता है। याद रखिएगा, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं आपको बता रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, सभी को याद रखिएगा। एक एक क्वेश्चन पूछा ही जाता है, ठीक है, कोई सा भी क्वेश्चन पकड़ लेगा वो, ठीक है। इसके बाद काजू, काजू को बंजर भूमि में सोने की खान कहते हैं। क्या कहते हैं? काजू को बंजर भूमि में सोने की खान बोला जाता है। इसे डॉलर अर्निंग क्रॉप या फिर डॉलर कमाने वाली फसल भी कहा जाता है। काजू का आप सभी जानते हो कि प्राइस कितना होता है, ठीक है ना। अगर अच्छे से अगर उसकी खेती कर ले तो आप, तो फिर उसमें कमाई ही कमाई है। चाय पेय पदार्थों की रानी बोला जाता है किसको? चाय को। कॉफ़ी, यह भारत में सोलहवीं शताब्दी में पुर्तगालियों द्वारा लाई गई थी। किसको जी? कॉफ़ी को। कॉफ़ी उत्पादन में भारत का कितना स्थान है? सो आपका छठवां स्थान है। प्रथम कौन सा है? प्रथम आपका ब्राज़ील है। इसके बाद है ऑयल पल्म, तेल का ताड़, ठीक है। तो ऑयल पल्म के फलों में कितना परसेंट तेल पाया जाता है? सो पचपन परसेंट तेल पाया जाता है तथा प्रति हेक्टेयर अथवा प्रति इकाई सर्वाधिक तेल का उत्पादन होता है, ठीक है, किसमें? ऑयल पल्म के फलों में। 5.5 टन प्रति हेक्टेयर जो आपका ऑयल है वो आपका तेल का ताड़ जो वृक्ष होता है उससे हमें प्राप्त हो जाता है। इसके बाद है ऑयल पल्म को छोटे किसानों की सिंचित फसल भी कहा जाता है। याद रखिएगा ये सभी इरिगेशन क्रॉप बोला जाता है। किसको बोला जाता है irrigation crop? So oil palm को छोटे किसानों का सिंचित फसल कहा जाता है। इसके बाद है तेल का प्रतिशत सर्वाधिक किसमें पाया जाता है? सो आपका 60 से पैंसठ प्रतिशत आपका कोकोनट में, नारियल में पाया जाता है। कहवा, ठीक है, अगर आप छत्तीसगढ़ के हो तो आपको पता ही है भी कहवा क्या होता है, ठीक है। कोकोआ जिसको बोला जाता है, फूड ऑफ गॉड, भगवान का भोजन के नाम से जाना जाता है इसको, भगवान का भोजन के नाम से जाना जाता है आपके कहवा को, ठीक है। इसके बाद पलमीरा पॉम, इससे ताड़ी व नीरा शराब बनाई जाती है, ठीक है। क्या जी? पलमीरा पॉम, इससे ताड़ी व नीरा शराब बनाई जाती है। ओके, चलिए आगे डिस्कशन करते हैं हम लोग। रबड़, पान और जायफल भी इसके अंतर्गत आती है आपका रोपित फसलों के अंतर्गत। प्लांटेशन जो क्रॉप होते हैं मुख्यतः दक्षिण व पूर्वी भारत में उगाई जाती है या फिर वहाँ पे लगाई जाती है।
इसके बाद भारत का काजू उत्पादन व निर्यात में कौन सा स्थान है जी? सो आपका प्रथम स्थान है। फिर भी हमारा जो डॉलर सॉरी रुपीज़ है वो डॉलर से बहुत ही ज़्यादा कम ही है, ठीक है ना। डॉलर अर्निंग क्रॉप बोला जाता है इसको, लेकिन फिर भी हमारा डॉलर मतलब हमारा जो पैसा है, ठीक है, रुपया जो है वो तो फिर मतलब कंपेयर ही नहीं कर सकते ना फ़िलहाल के लिए, ठीक है। आगे अब बढ़ेगा तो बात ही अलग है। चलिए अब आठवें नंबर में बढ़ते हैं। हम लोग जानते हैं स्पीसीज क्रॉप्स, मसाले वाली फसलों के बारे में। तो देखो जो स्पीसीज शब्द है इसकी उत्पत्ति लैटिन भाषा से हुई है। वास्को डी गामा ने भारत को मसालों का देश कहा था। किसे ने कहा था? वास्को डी वास्को डी गामा कौन थे? सो अमेरिका की खोज की थी इन्होंने, ठीक है ना। और इन्होंने भारत को मसालों का देश कहा था। मसालों की द्वीप मालका द्वीप थाईलैंड को बोला जाता है। किसको बोला जाता है? थाईलैंड को बोला जाता है। मालका द्वीप को क्या बोला जाता है? मसालों का द्वीप बोला जाता है। विश्व में सर्वाधिक मसालों का जो उत्पादन है वो कहाँ पे होता है? तो आपका भारत में होता है। और अगर राज्यों की बात करें तो फिलहाल राजस्थान है, ठीक है। इसके बाद अगला है आपका मेडिसिनल प्लांट। मेडिसिनल प्लांट औषधीय फसलें। कोई पौधा अथवा पौधे का भाग जो किसी रोग का उपचार करता है उसे हम औषधीय पौधा बोल देते हैं। इनकी खेती करना औषधीय फसल कहलाता है, मेडिसिनल क्रॉप्स कहलाता है। ओके, चलिए इन सब जो बार इनके जो बारे में है ना, ये आगे चल के हम बहुत अच्छे से डिस्कशन करेंगे ताकि आपको आ, सुविधा हो और अच्छे तरीके से आप इन सब जो ब्रांचेस है उनके बारे में अच्छे से जान पाओ, ठीक है। इसके बाद है एरोमेटिक क्रॉप्स, सुगंधित फसल। तो यह लैटिन शब्द का है और यह लैटिन भाषा से बना हुआ है, सुगंधित फसल या फिर सुगंधित, हाँ फसल ही बोल सकते हैं, पौधे बोल सकते हैं या फिर फ्लावर बोल सकते हैं अपन, ठीक है। अब यह उद्यान विज्ञान की वह शाखा है जिसमें सुगंधित फसलों का क्या किया जाता है, सो आपका अध्ययन किया जाता है। सुगंधित पौधों में खुशबू द्वितीयक उपचयी रसायन के कारण होती है। किसके कारण? अब देखिए जो सुगंधित पौधे होते हैं उनके जो फूल होते हैं उसमें क्यों भाई क्यों खुशबू आती है? तो उपापचयी रसायन के कारण खुशबू आती है, ठीक है। अपने दोस्तों से पूछिएगा, ये अच्छा क्वेश्चन है। सुगंधित पौधों में खुशबू क्यों आती है? तो द्वितीयक उपापचयी रसायन के कारण आती है। इसके बाद अगला है आपका इलेवेंथ नंबर में पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट प्रोसेसिंग, तुड़ाई के बाद प्रबंधन एवं प्रसंस्करण।
यह उद्यान विज्ञान की वह शाखा है जिसमें फसलों की तुड़ाई के बाद उनका उचित प्रबंधन व प्रसंस्करण का अध्ययन किया जाता है। ओके, समझ गए इसको। चलिए अब हम उद्यान विज्ञान का जो महत्व है, इम्पोर्टेंस ऑफ हॉर्टिकल्चर, इसकी ओर बढ़ते हैं और यहाँ पे हम इसके बारे में जानते हैं। तो बहुत सारे महत्व है भाई उद्यान शास्त्र के, ठीक है। प्रति इकाई अधिक उत्पादन देता है आपका उद्यानिकी जो फसलें होती हैं, प्रति इकाई अधिक मुनाफा, ठीक है, उत्पादन भी होता है, मुनाफा भी होता है और प्रति इकाई अधिक रोजगार भी मिलता है इसमें, ठीक है। सामान्यतः सस्य विज्ञान में, सस्य विज्ञान में जो फसलें होती है वो एक वर्ष में एक सौ तिरालीस दिन रोजगार, एक सौ तिरालीस मजदूरी की आवश्यकता होती है उसमें, आपका जो सस्य विज्ञान होता है उसमें, और एक सौ तिरालीस मजदूरी आवश्यकता होती है या फिर एक सौ तिरालीस दिन जो रोजगार करते हैं उनको रोजगार मिलता है। लेकिन फलों वाली फसलों में आठ सौ साठ दिन, सब्जी वाली फसलों से नौ सौ बारह दिन, फूलों व औषधि वाली फसलों में पाँच सौ सैंतालीस दिन, और यदि पपीता केला की फसल लगाई जाए तो फिर दो हज़ार से भी अधिक दिन रोज़गार आपको प्राप्त हो सकता है, ठीक है। ये बात आपको किसी ने नहीं बताई होगी, ठीक है, तो इसको याद रखिएगा सभी। यदि पपीता व केले की बात की जाए तो एक हज़ार से दो हज़ार पाँच सौ दिन रोज़गार मिलता है, ठीक है, याद रखिएगा। यदि हम देखें पपीता व केले में, बनाना और पपाया में, तो आपका एक हज़ार से पच्चीस सौ दिन आपको रोज़गार मिल सकता है। अब सोचो सस्य विज्ञान में एक सौ तिरालीस और अगर हॉर्टिकल्चर की बात करें तो सोच लो लगभग एक हज़ार दिन लगभग आपका, ठीक है ना। चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं किसकी, अब हम बात करेंगे औद्योगिक महत्व। आपका जो उद्यान शास्त्र है उसका औद्योगिक महत्व क्या होता है। तो देखिए जनरली सी बात है, औद्योगिक महत्व क्या होता है, तो आपका रोजगार की संभावना तो बढ़ेंगी ही बढ़ेंगी। जब बड़े-बड़े आपके उद्योग बनेंगे तो वहाँ पे तो मतलब मान लो फूड का ही प्रोसेसिंग करना है तो उसके लिए उद्योग तो मतलब बनाना ही पड़ेगा ना, कारखाने तो बनाने ही पड़ेंगे ना। तो ये सभी चीज़ें हैं। इसके बाद धार्मिक महत्व है, तो धार्मिक महत्व में भी हम बहुत सारे ऐसे जो पौधे होते हैं उसको हम लोग पूजा भी करते हैं, और बहुत सारे ऐसे जो फल हैं उसको हम कुछ कुछ नामों से भी जान जाने जानते हैं। अगर हम यहाँ पे बात करें हमारे इंडिया में तो आप सभी जान रहे हैं कि धार्मिक महत्व कितना ही अधिक होता है पेड़ पौधों की, ठीक है, फलों की। फलों को आपका आ, अगर भगवान बोले तो भगवान के सामने रखा भी जाता है। यहाँ पे नारियल जो है, नारियल को आपका कल्प वृक्ष के नाम से जाना जाता है। केले को स्वर्ग का पेड़ अथवा सर्व स्वर्ग का फल या फिर कल्प तरु के नाम से जाना जाता है। भारत में धार्मिक वृक्ष पीपल जो है, जिसका वैज्ञानिक नाम या फिर उसका जो बॉटनिकल नेम है वो फाइकस रेलिगियोसा है, ठीक है, और इसको हम धार्मिक वृक्ष के नाम से जानते हैं, आपका जो पीपल है उसको।
भगवान विष्णु, ब्रह्मा तथा देवी सरस्वती व लक्ष्मी का संबंध कमल यानी कि नीलम्बो न्यूसीफेरा से माना जाता है। आपका जो कमल का जो पुष्प होता है उसका जो वैज्ञानिक नाम है, साइंटिफिक नेम है, वो नीलम्बो न्यूसीफेरा होता है। भगवान शिव, सॉरी, भगवान शिव को बेलपत्र के पत्ते अर्पित किए जाते हैं, पत्ते अर्पित किए जाते हैं, ठीक है। तो ये भी आपका एक धार्मिक महत्व हो जाएगा। जो भगवान शिव जी हैं उनको हम बेलपत्र के पत्ते जो हैं वो अर्पित करते हैं। इसके बाद है माता सीता का जो संबंध है वो अशोक वृक्ष सराका इंडिया जिसको बोला जाता है, अशोक वृक्ष का वैज्ञानिक नाम सराका इंडिका है। तो सीता जी का जो संबंध है, माता सीता जी का, वो आपका अशोक वृक्ष से रहा है। बोलते हैं मेरे नॉलेज के अकॉर्डिंग वो जो सीता माता थी वो अशोक वृक्ष के नीचे ही बैठी रहती थी, ठीक है। तो इसलिए उनका जो संबंध है वो अशोक वृक्ष से लिया गया है। खेजड़ी को राजस्थान का कल्प वृक्ष कहा जाता है। खेजड़ी जो होता है ये भी पूछा जाता है अक्सर एग्ज़ाम में, चाहे आप किसी भी एग्ज़ाम एग्रीकल्चर की तैयारी करो, पूछा जाता है कि खेजड़ी क्या है, ठीक है। तो खेजड़ी को राजस्थान का कल्प वृक्ष के नाम से जाना जाता है। बात करते हैं राष्ट्रीय पहचान में महत्व, उद्यान शास्त्र का राष्ट्रीय पहचान में महत्व। तो भारत का राष्ट्रीय वृक्ष आपका बरगद है, जिसको हम फाइकस बेंगालेंसिस के नाम से जानते हैं, इसका साइंटिफिक नेम है। भारत का पुष्प कमल, राष्ट्रीय पुष्प कमल कौन सा है हमारे इंडिया का? नीलम्बो न्यूसीफेरा, ठीक है, क्या है? नीलम्बो न्यूसीफेरा। राष्ट्रीय फल मैंजीफेरा इंडिका, जिसको हम आम के नाम से जानते हैं सामान्य भाषा में। इसके बाद है राजस्थान का राजकीय वृक्ष खेजड़ी है। राजस्थान का राजकीय पुष्प रोहिड़ा। और अगर हम छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ में आप जान ही रहे हो, ठीक है, कि ऐसा कुछ होता ही नहीं है। हाँ, हमारे छत्तीसगढ़ में जनरली होता ही है। और अगर छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ का जब मैं हॉर्टिकल्चर का आपको पूरे सिस्टमेटिक ढंग से जितने भी आपके फादर्स हैं, हॉर्टिकल्चर डिवीज़न कब हुआ, तो उस में आपको मैं ये चीज़ बता दूंगा कि आपका जो छत्तीसगढ़ राज्य है, या फिर एक अलग से पूरा वीडियो ही आपको प्रोवाइड हो जाएगा कि छत्तीसगढ़ के जो कृषि है उसमें क्या क्या चीज़ें नई आई हुई है, ठीक है ना। चलिए अब हम हॉर्टिकल्चर के औषधीय जो महत्व है उसके बारे में डिस्कशन कर लेते हैं कि क्या-क्या आपके औषधीय महत्व है। तो देखिए, जो त्रिफला होता है वो आयुर्वेद की पुरानी एक औषधि है, मेडिसिन है, जो आपका त्रिफला होता है वो।
उसके बाद यह आंवला, हरड़ तथा बेहड़ा से बनी हुई है। यह पेट से संबंधित रोगों के उपचार में काम आती है। आंवला, हर्रा, बहरा, ये सब तो आप जानते ही होंगे, ठीक है ना। तो यह पेट से संबंधित जितने भी रोग होते हैं उसके उपचार में काफ़ी काम आती है। आपका जो त्रिफला आयुर्वेदिक चूर्ण होता है वो। इसके बाद सौंदर्य महत्व, पोषक तत्वों में महत्व, इनके बारे में डिस्कस करते हैं। तो भारत में डेली डाइट खुराक की घोषणा ICMR नई दिल्ली द्वारा की जाती है। ICMR का मतलब होता है Indian council sorry council of medical research, जो कि आपका नई दिल्ली में है। इसको हम भारतीय औषधीय अनुसंधान परिषद के नाम से भी जानते हैं। ICMR के अनुसार प्रति व्यक्ति प्रतिदिन 300 ग्राम सब्जियों का सेवन करना चाहिए, जिसमें 125 ग्राम हरे पत्ते वाली सब्जियां, 100 ग्राम जड़ व कंद वाली सब्जियां हो सकती हैं तथा 75 ग्राम अन्य सब्जियों का सेवन करना चाहिए। ICMR के अनुसार प्रति व्यक्ति प्रतिदिन 120 ग्राम फलों का सेवन करना चाहिए। ICM, ICMR के अनुसार एक सामान्य वयस्क व्यक्ति को एक दिन में अट्ठाईस सौ कैलोरी कैल्शियम सॉरी अट्ठाईस सौ के सी एल ऊर्जा की आवश्यकता होती है, कैलोरी ऊर्जा की आवश्यकता होती है। वर्तमान में प्रति व्यक्ति प्रतिदिन फलों की उपलब्धता जो है वो आपका 126 ग्राम तथा सब्जियों का उपलब्धता दो सौ छियासी ग्राम है। मतलब सब्जियों का देखा जाए तो सब्जियों का जो उत्पादन है वो कुछ कम हो रहा है, लेकिन आपके अगर हम फलों की बात करें तो फल ठीक ठाक है। फल 120 ग्राम सेवन करना चाहिए, तो उतना की पूर्ति हमारा जो इंडिया है उसमें हो जा रहा है। सब्जियों का बस यहाँ पे थोड़ा सा वो है, क्योंकि सब्जी हमें 300 ग्राम खानी चाहिए और वर्तमान में जो उपलब्धता हो रही है प्रति व्यक्ति वो दो सौ छियासी ही ग्राम हो रही है, ठीक है। तो ये रहा आज का पूरा क्लास, और इस सेशन में हमने सभी जो छोटे-छोटे जो पॉइंट्स हैं हॉर्टिकल्चर के बारे में वो सभी चीज़ों के बारे में डिस्कशन कर लिया है, ठीक है ना। और आगे हम लोग फिर जो नेक्स्ट क्लास होगी उसमें और अच्छे से डेफिनेशन और जो डिवीज़न है हॉर्टिकल्चर का, इन सभी के बारे में डिस्कशन करेंगे। अगर आपको क्लास अच्छी लगी तो अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें, उन्हें भी बताएं क्लास ज्वाइन करें करके, ठीक है। और अगर आपने अभी तक AgriTime यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को बोलें कि आप भी सब्सक्राइब करें करके शेयर करें। धन्यवाद। जय जवान जय किसान।